Guys welcome back to my channel Arsh classes में आपका फिर से स्वागत है। मैंने प्रीवियस जो हमारा लेक्चर्स था, जो वीडियोस मैंने पोस्ट किया था, उसमें मैंने बात किया था कि मैं एज रिलेटेड जो क्वेश्चंस है और भी उसके ऊपर वीडियोस बनाऊंगा, राइट। बट जब मैं वीडियोस बना रहा था तो मुझे कहीं ना कहीं एक चीज़ फील हुआ कि कुछ रेशियो के जो चीज़ है जो वहाँ पे यूज़ आ रहा है वो मे बी बहुत सारे स्टूडेंट्स को प्रॉब्लम हो सकता है अगर मैं रेशियो उनका क्लियर नहीं कर देता हूँ इन that case. बहुत सारे मे बी अगर क्लियर हो तो अच्छी बात है, बट जिनको प्रॉब्लम होता है इसलिए मैं पहले क्या कर रहा हूँ कि रेशियो का एक मैं पार्ट डाल रहा हूँ, राइट। तो पहले आप इसको देखिए, इसमें मैं बेसिक चीज़ वही सारा चीज़ कवर कर रहा हूँ जो बेसिकली एज रिलेटेड क्वेश्चंस में जहाँ पे रेशियो का यूज़ होता है वहाँ पे ज़रूरत पड़ती है, राइट। सो ये वीडियोज़ आप पूरा देखिएगा, इसका ये बेसिकली रेशियो का पहला पार्ट है। इसमें हम लोग सिर्फ रेशियो के बेसिक्स चीज़ के बारे में डिस्कस करेंगे और भी रेशियोज़ के पार्ट आएंगे जिसमें आपको Proportion, वेरिएशंस, ये सारा चीज़ एंड रेशियो के डिफिकल्ट डिफिकल्ट क्वेश्चंस जो होंगे वो हम लोग यहाँ पे डिस्कस कर रहे होंगे, ठीक है। सो गाइज टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, स्टार्ट करते हैं, राइट। सो पहला क्वेश्चन हमने लिया है रेशियो का, that is A by B, A is to B हमारे पास गिवन है, that is two is to seven. Find out क्या करना है कि two A three B, two by two A by three B का वैल्यूज क्या होगा, ठीक है। सो अभी एक चीज यहाँ पे हमेशा ध्यान में रखना है, कई लोगों को कंफ्यूजन होता है, क्या करते हैं वो कि ए बाई बी का वैल्यू अगर हमारे पास टू बाई सेवन दिया हुआ है तो वो क्या करेंगे, वो लिख देंगे ए का वैल्यू टू एंड बी का value seven. But guys believe me this is a wrong way, ये गलत मेथड है, ठीक है। हमारे पास ये कंडीशन क्या, if A is equals to two then B is equals to seven, that is correct, but A definitely two होगा और बी डेफिनेटली सेवन होगा, that is incorrect. ये चीज जो है वो आपको ध्यान में रखनी है, बहुत लोग इसमें मिस्टेक करते हैं, राइट। सो यहाँ पे हम क्या करेंगे, तब फिर हम क्या लिख सकते हैं, ए इक्वल टू, हम क्या करते हैं कि ए इक्वल टू हम ले लेते हैं this is to x, एक वेरिएबल मल्टीप्लाई कर दिया। अब ए के साथ अगर हमने एक्स मल्टीप्लाई किया तो बी के साथ क्या मल्टीप्लाई करेंगे, सेम वेरिएबल, ताकि अगर मैं इसको डिवाइड कर दूं तो देखो एक्स और एक्स कट जाएगा, क्या मिलेगा टू बाई सेवन। आ रही बात समझ में? तो अब हम लोग को फाइंड आउट क्या करना है, two A by three B का वैल्यूज। सो हम यहाँ पे ले लेते हैं two A by three B का वैल्यूज क्या आ जाएगा, two A by three B. Now two into A के जगह पे हम क्या करेंगे, ए का वैल्यू लिखते हैं two x by three into B के जगह पे हम वैल्यू लिखते हैं क्या, seven x. X x cancel out हो गया और हमारे पास वैल्यू क्या हो गया, फोर बाई ट्वेंटी वन। काफी सिंपल सा क्वेश्चन था, राइट? यस, ऑब्वियसली सिंपल था। हमारा आंसर क्या आ गया, डी आ गया। बट यहीं पे खत्म हो जाता है ये क्वेश्चंस क्या, नहीं, कुछ और क्वेश्चंस इसमें अराइज होते हैं जो आप लोग देख रहे होंगे तो ये सोच रहे होंगे कि जब मैं टू एक्स और सेवन एक्स क्यों लिया, अगर मैं टू और सेवन भी लेता तभी मेरा आंसर तो फोर बाई ट्वेंटी वन ही आता। यस करेक्ट, अगर आप टू और सेवन ही लेते तब भी आपका आंसर फोर बाई ट्वेंटी वन ही आता और वो गलत नहीं होता। बट गलती कहाँ पे हो सकता वो मैं आपको बताता हूँ। सपोज इस क्वेश्चंस में अगर मैं बोल दूं आपको कि find out two A square divided by three B, इसका रेशियो क्या होगा ये मैं अगर आपको फाइंड आउट करने के लिए बोल दूं, ठीक है। इन that case अगर आप पुट कर देते हैं, let's say कि कुछ लोगों ने क्या किया कि a is equals to two और b equals to seven समझ के उन्होंने पुट कर दिया और तब वो क्या आंसर लेकर के आते हैं, लेट्स हम लोग वो चेक करते हैं सबसे पहले। तो ए स्क्वायर क्या बन जाएगा, that is four, and three b, so this is three into this is seven. तो ये हमारे पास वैल्यूज क्या आ गया, this is eight by twenty one. But क्या ये करेक्ट होगा? नहीं। तो बोलोगे कि सर यहाँ पे फोर बाई ट्वेंटी वन लेकर के आए तो ये तो करेक्ट हो जा रहा था टू और सेवन करने पे। यस, बट मैंने टू और सेवन पुट नहीं किया था, ध्यान से देखिए मैंने टू एक्स और सेवन एक्स लिया था। तो ये एक्चुअली जो मेरा आंसर, अगर कोई आंसर करता है eight by twenty one, this is definitely wrong. Correct answer क्या होगा? तो अब एक्स पुट करके देखते हैं वेरिएबल्स लेकर के, तो ए का वैल्यू क्या होगा टू एक्स, और बी का वैल्यू क्या लेंगे हम लोग फिर से सेवन एक्स लेंगे। जब मैं पुट करूंगा तो यहाँ पे क्या आएगा, this is two into a square that is four x square, and ये हमारे पास क्या आएगा थ्री इंटू सेवन एक्स। गाइस अब ये मेरे पास क्या बन गया, this is eight x square divided by twenty one x. आप यहाँ पे एक्स काट दो तो आपके पास वैल्यू क्या बन जाता है, this is eight x by twenty one. तो अब कोई बोलता है कि सर आंसर मेरा eight x by twenty one होगा, मैं एक्स लेकर के सॉल्व किया, तो ये सही है क्या? नहीं, गलत है। क्यों? आपने एक्स लेकर के सॉल्व किया, कोई वाई लेकर के सॉल्व करता तो आंसर क्या आता उसका eight y by twenty one. कोई जेड लेकर के सॉल्व करेगा क्या आंसर आएगा eight z by twenty one. But यहाँ पे एक्स वाई और जेड क्या ये गिवन है हमारे पास क्वेश्चन में? नहीं, ये गिवन नहीं है। तो अगर गिवन नहीं है तो फिर आंसर क्या होगा मेरा? आंसर गाइज हम डिटरमाइन ही नहीं कर पाएंगे क्योंकि ये वेरिएबल के ऊपर डिपेंड कर रहा है। सो इसलिए यहाँ आंसर क्या हो जाएगा, कैन not be determine. तो इसका आंसर बोलोगे कि सर रेशियो क्या आएगा, कोई एक फिक्स्ड रेशियो नहीं आएगा, वो ऑलवेज डिपेंड करेगा on the value of the variable. मैं एक्स का वैल्यू वन पुट करूंगा तो जो पहला वाला स्टूडेंट्स लेकर के आया था एट बाई ट्वेंटी वन वो सही होगा। अगर मैं टू पुट कर देता हूं तो फिर क्या हो जाएगा, लेट्स से चेक करते हैं कि अगर मैं x का वैल्यू टू पुट कर दूं तो ये आपके पास क्या बन जाएगा, this is sixteen by twenty one. तो कोई वो भी तो बोलेगा उसका भी आंसर सही हो जाएगा, राइट। सो दैट्स वाई ये मेथड गलत है। सो अब आपको पता कैसे चलेगा कि हम क्या आंसर लेकर के आएंगे, इसीलिए मैंने बोला कि हम वेरिएबल लेके चलते हैं, ठीक है। अगर मैं वेरिएबल नहीं लेके चलता तो मेरे पास यहाँ वेरिएबल नहीं आता, एट बाई ट्वेंटी वन डायरेक्ट हमारा आता जो कि गलत हो जाता। जब मैं वेरिएबल लेके चलता हूं तो फिर हमारे पास यहाँ पे क्या आता है, this is eight x by twenty one. तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि ये वेरिएबल के ऊपर डिपेंड कर रहा है, राइट। वेरिएबल है यहाँ हमारे पास, जब वेरिएबल है उसको हम रिमूव नहीं कर पा रहे तो आंसर फिर हम नहीं निकाल सकते एग्जैक्ट आंसर, तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा in that case, can not be determined. That's why guys मैं बोलता हूं कि आप इनिशियली जब रेशियो का पढ़ाई कर रहे हैं, स्टार्ट किया अभी आपने इस टॉपिक को पढ़ना, तो आप इनिशियली वेरिएबल टर्म्स मल्टीप्लाई करके सॉल्व कीजिए। एज सुन एज आप नंबर ऑफ क्वेश्चन सॉल्व कर लेंगे 40, 50, 60, आपको खुद समझ में आ जाएगा कि अब मैं कहां पे लूं कहां पे नहीं लूं, राइट। और आपके लिए एक मैं एक ट्रिक यहाँ पे दे देता हूं उन लोगों के लिए कि जो लोग जो है वो पहले से सॉल्व करते आ रहे होंगे, ठीक है, या जो न्यू है उनके लिए भी, कि गाइस यहाँ पे आप देखिए कि यहाँ पे क्या है आपके पास ए बी सी डी कुछ भी हो, यहाँ पे जब भी हम वेरिएबल लेकर के आएंगे तो वेरिएबल का पावर यहाँ पे न्यूमरेटर में क्या आएगा टू, डिनोमिनेटर में वेरिएबल का पावर क्या आएगा वन आएगा। तो ये वेरिएबल जब न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में कट नहीं सकता है तो हम आंसर्स नहीं लेकर के आ सकते, that is can not be determined. अरे बात समझ में। अच्छा, अब यहाँ पे आते हैं, जब आपको टू ए और थ्री बी निकालना था तो यहाँ वेरिएबल क्या आएगा, एक ही पावर आएगा, यहाँ पे भी एक ही पावर आएगा। तो मैं यहाँ पे लेके सॉल्व करूंगा तब भी आंसर फोर बाई ट्वेंटी वन ही आने वाला है, और अगर मैं नहीं लेता इनको, इन दैट केस आंसर क्या आता, तब भी मेरा आंसर फोर बाई ट्वेंटी वन ही आता। आ रही बात समझ में आपको? चलिए मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। सेम बोल रहा है अगर x बाई वाई का वैल्यू ले लो थ्री बाई सेवन, और क्या बोला, बोला y बाई z, कॉमा से सेपरेट कर देते हैं, एंड बोला कि y बाई z का वैल्यू ले लो seven by four, and then x is to z का वैल्यू क्या होगा ये मुझे फाइंड आउट करके बताओ। x by z that is equals to what? Guys यहां से तो मैं डेफिनेटली एक सेकंड में आंसर कर सकता हूं, that will be three by four. How? Because यहाँ पे मुझे दिख रहा है अगर x थ्री है तो y सेवन है, और y सेवन है तो z फोर है, तो इसका मतलब क्या होगा कि जब x थ्री रहेगा तो z फोर रहेगा, तो थ्री इज टू फोर लेंगे। बट सही तरीका इसको जो सॉल्व करने का है बिगनर के लिए, वो मैं यहाँ पे डिस्कस कर रहा हूं आपको, ठीक है। क्या लेंगे हम लोग, x is equals to, एक वेरिएबल यहाँ पे मल्टीप्लाई करते हैं, लेट्स से यहाँ पे x y z ऑलरेडी है इसलिए वो नहीं लेते हम, दूसरा लेते हैं, y is equals to again seven है, सेम। अभी यहाँ पे मैं ये क्वेश्चंस क्यों लिया हूं, इसलिए भी कि ये एक रेशियो है x बाय वाई, तो यहाँ मैंने थ्री बाई सेवन में a और a मल्टीप्लाई किया, यहाँ पे भी क्या a मल्टीप्लाई करूंगा, नहीं, अनटिल एंड अनलेस आपके पास क्वेश्चंस में गिवन नहीं है कि वो सेम है, आप नहीं मल्टीप्लाई कर सकते। तो आप क्या करेंगे, दूसरा वेरिएबल मल्टीप्लाई कीजिए, अगर वो इक्वल होगा तो ऑटोमेटिकली आपके पास जो इक्वेशंस आएंगे उसमें वो दिख जाएगा आपको, that is equals to four b. अब मुझे पता है कि यहाँ पे y है, राइट, चाहे जो भी y का ये वैल्यूज हो, यहाँ पे भी मेरे पास क्या है, y है, तो ये दोनों y क्या है, बराबर है। इसका मतलब क्या है कि ये सेवन ए और सेवन बी ये दोनों भी क्या होंगे, बराबर होंगे, बिकॉज दोनों y को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो अब मैं यहाँ पे लिख देता हूं seven A is equals to seven B, seven seven मेरा कट गया और क्या आ गया, a is equals to b. तो गाइस जो मेरे पास वैल्यूज फाइंड आउट करना था वो क्या फाइंड आउट करना था मुझे, x बाई z का। तो हम फिर से यहाँ पे फाइंड आउट करते हैं x बाई z का वैल्यू, x मेरे पास क्या आ गया थ्री ए, एंड z मेरे पास क्या था, this is four times of b, but as we know कि that b is also equals to a, so हम यहाँ पे क्या करेंगे, इसको पुट कर देते हैं, this is three times of a by b के जगह भी हम क्या करेंगे, a पुट कर देंगे, ये कट गया एंड हमारे पास आंसर आ गया this is three by four, right. तो ये हमारा क्या हो गया, दिस इज द आंसर्स, जो हम ऑलरेडी स्टार्टिंग में ही हमने डिस्कस किया था कि आंसर्स क्या हो गया हमारा थ्री बाई फोर, हम सॉल्व किए बिना आंसर्स कर दिए थे, but this is the correct way. अगर आप, अगेन मैं बोल रहा हूं कि आप पहले से सॉल्व कर रहे हैं, आप समझदार है, इतने स्मार्ट इनफ है, क्वेश्चंस को देखते के साथ सॉल्व कर सकते हैं, that's fine, but this is the best way कि अगर हम गलती नहीं हो इसके लिए क्या करेंगे, तो ये हमारा तरीका है, ये हम इस तरीके से क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे, ठीक है। आई होप क्लियर हुआ होगा। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चंस की तरफ, that is question number three. Question number three हमारे पास क्या है गाइस, यहाँ पे हमारे पास बात कर रहा है कि ए इज टू बी का रेशियो दिया हुआ है, कितना, टू थ्री।
B is to C का रेशियो दिया हुआ है कितना? Two five. C is to D का रेशियो दिया हुआ है कितना? टेन सेवन। और फाइंड आउट क्या करना है? A B C D, right. यहाँ मैं बहुत अच्छे अच्छे ट्रिक्स आप लोगों को बताने वाला हूँ, ठीक है। सो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे क्या करते हैं, लिख देते हैं ए बाई बी का वैल्यू क्या हो गया two by three, B by C का वैल्यू क्या हो गया two by five, and C by D का वैल्यू क्या हो गया, this is D, C by D का वैल्यू हमारे पास क्या हो गया, this is ten by seven. एक मैं सबसे आसान तरीका बता रहा हूँ, मुझे क्या करना है, ए बी सी डी सबको एक साथ निकालना। अभी सपोज करो कि आप भूल जाओ कि ये मेरे पास C by D equals to ten by seven कुछ दिया हुआ है, राइट। भूल जाओ तो क्या करो कि ए इज टू बी दिया हुआ है, बी इज टू सी दिया हुआ है। अब हम एक रेशियो निकालेंगे किसका, जिसमें A is to B is to C, ये क्या होगा ये हम सबसे पहले फाइंड आउट करेंगे, फिर हम सी इज टू डी को फिर कंबाइंड करेंगे उसके साथ। तो इसका मतलब आपको यहाँ पे क्या देखना है कि बी यहाँ पे भी है और बी यहाँ पे भी है, दोनों जगह पे बी क्या है, कॉमन है, राइट, बट वैल्यू सेम है क्या, नहीं, अलग है। तो आप क्या कीजिए, दोनों को सेम बनाइए। मतलब अब मैं यहाँ पे क्या करता हूं कि सेम बनाने के लिए A by B this is two by three, right. यहाँ पे जो बी का वैल्यू है ना वो मैं मल्टीप्लाई कर दे रहा हूँ न्यूमरेटर डिनोमिनेटर दोनों में, तो टू बाई टू मल्टीप्लाई कर दिया, क्या बन गया फोर बाई सिक्स। और अब मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ कि बी बाई सी जो हमारे पास था, बी बाई सी क्या है गाइस, टू बाई फाइव है, तो सबसे पहले बी बाई सी हम लिखते हैं, this is two by five. और अभी यहाँ पे देखना है कि आपको जो पहला वाला था बी उसमें क्या था वैल्यू थ्री था, तो अब यहाँ पे न्यूमरेटर डिनोमिनेटर में आप थ्री से मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो अब ये वैल्यू आपका क्या बन गया, this is six by five. तो अब आप देखो ए जब फोर है, बी सिक्स है, और बी सिक्स है तो सी क्या है, फाइव है। तो आपके पास ये जो वैल्यूज था ये आ गया ना, A is to B is to C, क्या आ गया, ए को फोर रखा तो बी सिक्स आया, और जब बी को सिक्स रखा तो सी क्या आया, oh guys this will be fifteen, five three is fifteen. तो ये हमारे पास वैल्यू क्या आएगा फिफ्टीन, राइट। अब मैं सी इज टू डी में जाऊंगा तो A is to B is to C मिल गया, यहां सी क्या है मेरे पास फिफ्टीन है, यहां सी मेरे पास क्या है टेन है। तो दोनों का सबसे कॉमन छोटा नंबर हम क्या लेकर के आ सकते हैं वो एक्चुअली हम लोग को यहाँ पे ध्यान में रखना है, जो दोनों से डिवाइड हो जाता हो और सबसे छोटा भी हो, राइट। तो गाइस ये चीज देख सकते हैं कि फिफ्टीन का टेबल और टेन का टेबल में सबसे पहले कॉमन नंबर क्या आता है, तो फिफ्टीन वन जा फिफ्टीन जो कि टेन से नहीं मिलेगा, फिफ्टीन टू जा थर्टी जो कि टेन से मिलेगा क्या, यस, टेन थ्री जा थर्टी, तो टेन थ्री जा आया ना, तो यहाँ पे मैं मल्टीप्लाई कर देता हूं थ्री से, किसमें, पूरे इस रेशियो में, और यहाँ पे मैं मल्टीप्लाई कर देता हूं किससे, टू से, किसमें, पूरे रेशियो में। तो ये रेशियो क्या बन गया, this is becomes eight is to twelve is to thirty, and ये मेरा क्या बन गया थर्टी इज टू ट्वेंटी वन। तो जो रेशियो हमारे पास था फाइंड आउट करने का, that is A is to B is to C is to D, ये हमारे पास क्या आ जाएगा, ए मेरे पास हो गया दैट इज एट, बी मेरे पास हो गया ट्वेल्व, सी मेरे पास हो गया थर्टी और डी मेरे पास हो गया ट्वेंटी वन। तो ए बी सी डी का ratio eight twelve thirty thirty one कहां पे है, ये मेरे पास आ गया eight twelve thirty and twenty one, right.
बट एज बिकॉज मैं एक और तरीका यहाँ पे डिस्कस करने वाला हूँ जो आप लोगों को शायद इससे इजी लग सकता है, राइट। क्या है वो तरीका वो देखिए। सबसे पहले आपके पास जो रेशियो दिया हुआ था ना, उस रेशियो को देखिए। सबसे पहले पहले वाला जो रेशियो है वो क्या है, that means what, A by B में पहला नंबर कौन सा है, 2, बी बाई सी में पहला number again 2, and C by D में पहला नंबर 10। इन सबको पहले लिखिए सेपरेटली। सो 2, देन डैश से सेपरेट कीजिए 2 एंड देन 10। नाउ नेक्स्ट अब हम क्या लिखेंगे, 3, 5 एंड 7, अगेन सेपरेट कर देते हैं। So this is 3, then this is 5 and this is 7, separate कर दिया। अब आप देखिए आपके पास कितने डिफरेंट रेशियोज हैं। तो आप देखेंगे कि एक रेशियो ए बाई बी है, दूसरा बी बाई सी है और तीसरा सी बाई डी। तीन रेशियो है ना, तो आप क्या कीजिए कि पहले तीन टर्म्स को मल्टीप्लाई कीजिए। दैट मीन्स व्हाट, इसको और इसको मल्टीप्लाई कीजिए तो क्या मिलेगा, 2 2 10, दैट इज 40। तो ये हम रेशियो निकाल रहे हैं इसके, इसका A is to B is to C is to D, एक साथ हम निकाल दे रहे हैं। तो ये मेरे पास क्या आ गया, दिस इज 40। सो लिख देते हैं हम 40। फिर मेरे पास बी, तो अब आप देखिए कि कितने नंबर्स कॉमन थे हमारे पास ए बी और बी सी के रेशियो में, क्या कॉमन है, सिर्फ एक कॉमन है, क्या है, दैट इज बी। तो इसलिए आप क्या कीजिए, लेफ्ट हैंड साइड से एक को रिमूव कर दीजिए, मतलब हम 2 नहीं लेंगे, बट अगेन तीन रेशियो तो तीन नंबर तो चाहिए, तो क्या करेंगे हम 2 के बाद 10 लेंगे और 10 के बाद पहुंच जाएंगे किसमें, 3 में। तो ये मेरा कितना हो जाएगा, दिस इज 60। क्लियर है। अगेन फिर से वही काम करेंगे हम, एक कॉमन है तो इस बार इस 2 को रिमूव कर देते हैं हम, और इस बार हम क्या लेंगे, इस बार हम लेंगे 10, 3 एंड 5। सो ये मेरे पास क्या हो गया, फाइव थ्री जा fifteen into ten is one hundred and fifty आ गया। एंड देन अगेन यही काम करेंगे हम, इस बार क्या करेंगे, 10 को रिमूव कर देंगे तो क्या आएगा, 3 5 एंड 7। सो सेवन थ्री जा twenty one into five is one hundred and five. So guys हर जगह पे आपको क्या दिख रहा है कि कॉमन है 5, सो 5 से कैंसिल आउट कर दीजिए, 5 से कैंसिल आउट कर दीजिएगा तो आपको ये में क्या मिलेगा, फाइव एट जा फोर्टी, फाइव से कैंसिल आउट किया 12 टाइम्स में 60 कैंसिल आउट हो गया, 30 टाइम्स में मेरा क्या हो गया, 150 कैंसिल आउट हो गया, एंड 21 टाइम्स में मेरा क्या हो गया, 105 कैंसिल आउट हो गया। तो ये मेरा आंसर आ गया ना, कितना, अगेन सेम जो हम लेकर के आ रहे थे, राइट। अच्छा, इसका एक बेनिफिट और है, क्या है, सपोज कीजिए कि अगर आपको क्वेश्चन में ये बोला होता कि find out A is to D only, right, आपको ए बी सी डी सबका एक साथ फाइंड आउट नहीं करना, only A is to D, तो क्या होता मेरा एट बाई ट्वेंटी वन, इतना इजीली लिख सकते थे क्या, बिल्कुल इजीली लिख सकते थे। क्या करते आप, कुछ आपको करना ही नहीं था। देखिए इसका सबसे पहला वाला क्या हो गया, 2 लिया, फिर उसका पहला वाला क्या हुआ, 2 लिए, और फिर इस रेशियो का सबसे पहला वाला 10, मतलब ए सबसे पहला था ना, तो सबका फर्स्ट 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 ले लिए, तो हमारे पास क्या हो गया, this is 2 into 2 into 10, ये हो गया हमारे पास। एंड देन डी, डी सबसे लास्ट है, तो सबसे लास्ट लास्ट वाला क्या हो गया मेरा, ये हो गया 3, ये 5 और ये 7। तो अब हम यहाँ पे लिख देते हैं this is 3 into five into seven आ गया 3 into five into seven. Guys 5 common है, 5 से कट गया ये कितनी बार में, 2 टाइम्स में, तो मेरे पास रेशियो क्या आ गया एट इज टू ट्वेंटी वन, है ना आसान, कुछ करने का जरूरत नहीं है हम लोगों को, तुरंत सॉल्व कर सकते हैं इसको। सो इस चीजों को आप ध्यान में रखिए, आप इस तरीके से भी सॉल्व कर सकते हैं, सो आप इस तरीके से भी सॉल्व कर सकते हैं, ये तरीका भी अपना सकते हैं, या फिर आप इस तरीके से सॉल्व कर सकते हैं और सिर्फ आपको फर्स्ट और लास्ट बोला तो लास्ट बोला तो ये सबसे ईजी रहेगा आपके लिए, ठीक है। सो मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, that is question number 4। तो क्वेश्चन नंबर 4 क्या बोल रहा है गाइस, 25 चॉकलेट्स है, राइट। टोटल चॉकलेट्स कितने हैं मैं अंडरलाइन कर देता हूं, that is 25, and that is distributed in the ratio of two is to three में डिस्ट्रीब्यूट करें किसको, सीता के साथ और रीता के साथ। हमको फाइंड आउट करना how many chocolates does Rita get, right. तो अभी हमारे पास टोटल हम यहाँ पे ले लेते हैं कि अगर सीता प्लस गीता टोटल कितने चॉकलेट्स मिलेंगे दोनों को, 25, एंड रेशियो क्या है two is to three. So guys ले लो सीता डिवाइडेड बाय गीता, जो भी चॉकलेट्स मिले होंगे वो क्या होंगे टू बाई थ्री के रेशियो में। अब रेशियो है तो 2 3 तो नहीं लिखेंगे, तो एक वेरिएबल मल्टीप्लाई करते हैं, चलो एक्स मल्टीप्लाई करते हैं यहाँ पे, तो क्या आ गया, एंड मेरे को पता है S plus G is equals to 25, so हम यहाँ पे लिख देते हैं S plus G that is equals to 25, and S हमारे पास क्या है, this is two x plus G मेरे पास क्या है three x, that is 25। So ये हमारे पास आ गया five x equals to twenty five और एक्स का वैल्यू हमारे पास क्या आएगा twenty five by five that is 5। तो ये हमारे पास जो वेरिएबल था एक्स उसका वैल्यू आ गया। फाइंड आउट करना है हम लोगों को कि रीता के पास कितना मिला होगा चॉकलेट, रीता को कितना चॉकलेट मिला होगा, ठीक है। सो रीता को कितना चॉकलेट मिला है ये ऑलरेडी हम लोग यहाँ से लेकर के आ चुके हैं। गाइज मैंने सीता और गीता एस प्लस जी लिख दिया था, so keep in mind that ये रीता जो है उसके लिए हम लोग क्या कर रहे हैं, जी यूज कर रहे हैं, ठीक है, एंड सीता जो है उसके लिए हम लोग क्या कर रहे हैं, एस यूज कर रहे हैं। सो रीता के पास टोटल नंबर ऑफ चॉकलेट्स कितना होंगे, जी का value G equals to three x, X का वैल्यू हमारे पास ऑलरेडी आ चुका है कितना 5, हम पुट करेंगे will get the value 15। So Rita के पास टोटल नंबर ऑफ चॉकलेट्स कितने होंगे 15। क्वेश्चन आसान है गाइज, अगेन मैं बोल रहा हूँ जितने भी हमारे पास जो है वो रेशियो के पार्ट आने वाले हैं उन सबको जो है वो आप कंटिन्यूअसली आते जाएगा, उसको वॉच करते जाइए, रेशियो में कोई भी प्रॉब्लम्स नहीं होगा आप लोगों को, ठीक है। Now move to the next question, question number 5 क्या बोल रहा है, the marks obtained by Raju in math, physics and chemistry are in the ratio of 2 3 4। तीन सब्जेक्ट लिया है, रेशियो दिया हुआ है 2 3 4 है, एंड टोटल मार्क्स जो है वो तीनों सब्जेक्ट्स में कंबाइंड करके जो लेकर के आ रहा है वो हमारे पास गिवन है, दैट इज 189। क्वेश्चन में पूछ रहा है कि राजू का मैथ में स्कोर कितना हुआ, मतलब 2x का वैल्यू कितना। गाइस इस क्वेश्चंस को बिना सॉल्व किए हुए आंसर्स कर सकते हैं, दैट इज 42, राइट। क्विकली अब आप पूछोगे कि सर कैसे कर सकते हैं 42। गाइस आपको पता है कि मैं यहाँ पे रेशियो जब ले रहा हूं क्या दिया हुआ है, math is to physics is to, कुछ लोगों को समझ में आ गया होगा कि मैंने कैसे आंसर्स किया है, right. So that is two is to three is to four. अब मैं इसको जो है वो एक वेरिएबल लूंगा, वेरिएबल लूंगा तो मेरा मैथ जो था वो क्या बन जाएगा, that is two two x. Physics जो था वो क्या बन जाएगा, थ्री एक्स, एंड केमिस्ट्री जो था वो क्या बन जाएगा, फोर एक्स। तो देखो मैथ में एक्स का चाहे जो भी वैल्यू आएगा वो डेफिनेटली टू से मल्टीप्लाई होने के बाद ही मैथ का स्कोर बनेगा ना। टू से मल्टीप्लाई, अब ऑप्शन में चेक करके मुझे बताओ कि कौन सा ऐसा नंबर है जो टू से डिवाइड हो सकता है, दैट इज ओनली बी। तो हमारा तो आंसर ऐसे ही आ गया, क्वेश्चन को सॉल्व करने का जरूरत है क्या, नहीं। सो ऐसे ही क्वेश्चन आपके पास competitive Exam में आएंगे, तो हमेशा आपको ये चीज ध्यान में रखना है कि ऐसा नहीं क्वेश्चन मिला लगे उसको सॉल्व करने के लिए, सॉल्व करके ही आंसर लेकर के हमको आना है, ठीक है। अदरवाइज कहीं गलती हो गया तो कहीं गलती नहीं होगा गाइस, डोंट वरी, ठीक है। सो क्वेश्चंस कई बार ऐसे रहते हैं कि जिसको सॉल्व करने का जरूरत नहीं, पेन एंड पेपर आपको यूज ही नहीं करना है, right. Answer is forty two. Will move to the next questions, but discuss करेंगे इसको हम। क्या करना है हमारे पास तीनों सब्जेक्ट्स में मिला करके, मतलब math plus physics plus chemistry equals to one hundred and eighty nine. तो क्या हमारे पास वैल्यू आएगा वो देखते हैं। तो एम हमारे पास है टू एक्स। अभी कुछ लोगों को लग रहा होगा कि क्या आंसर्स गलत आ जाएगा, तो लेट्स से चेक कर लेते हैं आप लोगों के लिए, ठीक है। And four x that is equals to one hundred and eighty nine. So यहाँ पे हमारे पास आ गया four plus three seven plus two is nine x is equals to one eighty nine. And guys x equals to हमारे पास क्या आ गया one hundred and eighty nine divided by nine and the value is twenty one, right. So हमको फाइंड आउट क्या करना था, we have to find out basically the value of math, कि टू एक्स का वैल्यू क्या होगा। तो हम निकाल देते हैं math equals to two x and that is equals to two into twenty one which is forty two. आगे आंसर्स। सो नहीं सॉल्व किए थे तब भी हम आंसर्स क्या मार्क कर रहे थे, फोर्टी टू। तो सॉल्व करने में जो मेरा टाइम वेस्ट हुआ उस टाइम में हम नेक्स्ट क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते थे ना, मे बी उस क्वेश्चंस को हम देखते के साथ आंसर्स नहीं कर पा रहे। सो ये चीजें बहुत इंपॉर्टेंट होती है गाइस, ठीक है। Now will move to the next question. ये एक अच्छा क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हमारे पास दिया हुआ है P plus Q plus R divided by Q plus R by P is equals to P plus R by Q, what is the value of. अभी यहाँ पे आप लोगों को डी ऑप्शंस दे के कंफ्यूज कर दिया होगा, राइट, क्योंकि अगर डी में कोई और आंसर रहता तब तो एक ही आंसर आता मेरा। अभी यहाँ पे एक पॉसिबिलिटी है कि बी और सी दोनों आ रहा है क्या, नहीं आ रहा है तो फिर ए बी सी में से कोई एक आंसर होगा हमारा, आ रहा है तो डी आंसर होगा। इस, इस क्वेश्चंस को डिस्कस करने से पहले एक छोटा सा चीज मैं यहाँ पे रेशियो का डिस्कस कर देना चाहता हूँ, राइट। सपोज कीजिए कि मैं लिख रहा हूँ six by twelve, now we know that is equals to four by eight, because six by twelve को काटोगे वन बाई टू मिलेगा, फोर बाई एट को काटोगे वन बाई टू मिलेगा, फिफ्टीन बाई थर्टी उसको भी काटोगे तो क्या मिलेगा one by two, all are equal to one by two, let's say that are equal to M for example, right. अभी आप देखो कि एम का वैल्यू चेंज नहीं होगा। अगर मैं यहाँ पे क्या कर दूं six plus four divided by twelve plus eight, अगर ये लिख देता हूं ना तब भी हमारे पास ये क्या रहेगा, that will be equal to M, because कितना आएगा six plus four is ten and twelve plus eight is 20। सो ये अगेन क्या आएगा, वन बाई टू है ना, एंड एम का वैल्यू वन बाई टू ही तो था, राइट। अब बोलोगे ऐसा है क्या, मैं मल्टी और ऐड कर देता हूँ, ठीक है, मैं ऐड कर देता हूँ, this is six plus four, this time मैं ऐड कर देता हूँ इसमें 15, एंड चलो माइनस कर देता हूँ क्या 1, तब देखते हैं आता है या नहीं आता है। तो 6 4 और 15 को ऐड किया तो 12 8 और 30 भी क्या होगा, ऐड होगा। तो this is 12 plus 8 plus 30 and क्या होगा, माइनस हो जाएगा 2, बिकॉज 1 न्यूमरेटर में माइनस हुआ ये भी माइनस होगा, राइट। तो अब गाइस देखो कितना आता है, 6 plus 4 is 10, 10 plus 15 is 25, minus 1 is 24। Denominator में क्या आना चाहिए, पक्का 48 आना चाहिए। So 30 plus 8 is 38, minus 2 is 36, plus 12 is 48. And guys divide करने के बाद अगेन क्या आ गया, 1 by 2 that is equals to m. So आपके पास अगर दिया हुआ है कि चार डिफरेंट रेशियो है, ठीक है, बट ऑल आर इक्वल, तो आप उनको सेम तरीके से प्लस या माइनस करोगे, रेशियो कभी चेंज नहीं होगा। तो मतलब मैं क्या बोलूं कि मैं इनको, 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 इन तीनों को अगर प्लस कर देता हूं तब भी रेशियो मेरे पास क्या होगा, that will be definitely equal to K, that keep in mind. So वही हम लोग यहाँ पे यूज करने वाले हैं। क्या करेंगे, this is P plus Q, उसके साथ हम लोग ऐड कर देते हैं Q प्लस आर को, और उसके साथ ऐड कर देते हैं P प्लस आर को, एंड डिनोमिनेटर में मेरा फिर तीनों ऐड हो जाएगा। क्या ऐड हो जाएगा, this is P plus Q plus R that is equals to K. So आपको यहाँ पे अब क्या करना है कि ऊपर न्यूमरेटर में देखो 2 टाइम्स ऑफ क्या मिलेगा, P plus Q plus R, right, this is Q divided by P Q R. तो मैं क्या कर रहा हूँ, पी क्यू आर को इधर लेके आ रहा हूँ। So this is K into P plus Q plus R. Clear है? अभी गाइस देखो मैं यहाँ पे अगर इसको कैंसिल आउट कर दूं, will get K equals to 2, but दूसरा जो वैल्यू होगा ना वो आपको नहीं मिलेगा। तो वो कैसे मिलेगा, के को इस साइड लेकर के आओ, तो आपको ये मिलेगा, this is 2 times of P plus Q plus R and that is equals to, oh, इधर लेके आएँगे तो that will be minus K into P plus Q plus R and that is equals to 0। अब आप क्या करो, P plus Q plus R को कॉमन कर लो, so P plus Q plus R, तो इधर क्या मिल जाएगा आपको, 2 minus K that is equals to 0। अब ये दो नंबर्स है, उनका प्रोडक्ट 0 है, तो ये पॉसिबल कब हो सकता है, या तो 2 माइनस के का वैल्यू 0 हो या फिर P plus Q plus R का वैल्यू 0 हो। तो मैं ले रहा हूं कि suppose P plus Q plus R equal to 0, तो इसका मतलब क्या हो गया कि आपके पास आ गया P plus Q is equals to minus of R. अभी R से क्या करो, बोथ साइड आप डिवाइड कर दो, ठीक है, तो आपको क्या मिल जाएगा, P plus Q by R is equals to minus of 1 and that is equals to K, because we know ना P plus Q by R is equals to K. So यहां से गाइज आपको क्या मिल गया कि K equal to minus 1, and दूसरा इसको अगर आप इक्वल टू 0 कर दोगे, राइट, तो आपको एक वैल्यू और क्या K का मिल जाएगा, that K is equals to 2। तो आपको K के दो वैल्यू मिल गए, एक 2 मिल गया और एक क्या मिल गया माइनस वन। तो हमारा यहाँ आंसर क्या हो जाएगा D, because K is equal to इधर माइनस टू और minus one, this is positive 2, right, not the minus two, positive 2 and negative 1, राइट। ये हमारे पास पॉसिबल वैल्यूज हो। सो दैट्स व्हाई गाइस, जब भी ऐसा हो कभी कैंसिल आउट मत कीजिए, उसको इक्वल टू के इस साइड लेकर के आइए। अब दूसरा जो वैल्यूज होगा वो भी वहां पे आपको मिल सकता होगा, अदरवाइज आप एक ही वैल्यूज लेकर के आएंगे एंड आंसर्स गलत आ जाएगा आपका, right. I hope so clear हुआ होगा। Will move to the next question. Number 85 is divided into two parts such that thrice the first part, क्या दिया हुआ है देखिए, थ्राइस किसका, फर्स्ट पार्ट का, एंड ट्वाइस किसका, सेकंड पार्ट का, that are in the ratio of eighteen is to five. We have to find out the first part. So चलिए हम ले लेते हैं फर्स्ट पार्ट को, हम मान लेते हैं एक्स, लिख देता हूं यहाँ पे मैं कि फर्स्ट जो मेरा पार्ट है that is x and second जो मेरा पार्ट होगा दैट विल बी वाई। अब ये ऑलरेडी हमारे पास दिया हुआ है कि दो नंबर में डिवाइड हुआ है एंड दोनों का वैल्यूज क्या है, दैट इज 85। सम अगर मैं करता हूं तो 85 मिलता है and 3 times the first part, तो x के साथ आपको 3 मल्टीप्लाई करना है guys, and twice the second part, तो y के साथ क्या मल्टीप्लाई करना है, 2 टाइम्स ऑफ y, और ये आपका रेशियो आना चाहिए 18/5, ये आपको ध्यान में रखना है। तो एंड आपको फाइंड आउट क्या करना है, we have to find out the first part, right. So हम क्या करते हैं यहाँ पे कि x को एज इट इज यहाँ पे रहने देंगे और y के जगह पे हम क्या लिखेंगे, x लिखेंगे। तो अगर मैं वैसा करता हूँ, यहाँ इसको कैंसिल आउट कर देता हूँ, 3, this is how many times, this is 6 times. So 2 times of y को उधर मैं लेकर के चला जाता हूँ, तो 2 times of y is equals to 5 into x by 6, right. और y 2 को इधर लेके आता हूँ तो y is equals to five x by twelve. Guys 5 को इधर लेके जाएंगे, 5 मल्टीप्लाई होगा, 6 न्यूमरेटर में था वो डिनोमिनेटर में आ जाएगा, ठीक है। तो फाइव एक्स बाई सिक्स और 2 को इधर लेके आप, अब मैं यहाँ पे क्या करूंगा कि x को एज इट इज रहने दूंगा और y के जगह पे पुट कर देता हूं मैं five x by twelve and that is equals to 85। So अब हम यहाँ पे क्या करते हैं, एलसीएम लेंगे। एलसीएम क्लियर है ना, यहाँ पे अगर कुछ नहीं है that means what, here is 1। So this is twelve x plus five x that is equals to 85 and यहाँ पे ये आ गया seventeen x is equals to 85। 12 को उस साइड लेके जाएंगे, मल्टीप्लाई हो जाएगा, 17 से कैंसिल आउट कर देंगे, 85 कैंसिल आउट हो जाएगा 5 टाइम्स में, तो x का वैल्यू हमारे पास क्या आ गया 60। तो इसका मतलब क्या है कि x जो हमारे पास नंबर था उसका वैल्यू आ रहा है 60, y होगा वो 25 होगा। बट मुझे पूछा फर्स्ट पार्ट, तो first part is 60, so the our answer is 60, right. Clear है guys? Okay, so will move to the next questions which is question number 8। ये काफी इंटरेस्टिंग क्वेश्चंस रहने वाला है गाइस, बिकॉज थोड़ा सा मैंने इसको हल्का सा डिफिकल्ट लिया है, राइट। मैंने पहले भी डिस्कस किया था कि मैं बेसिक क्वेश्चन से लेकर के डिफिकल्ट डिफिकल्ट करवाऊंगा, बट ऐसा नहीं है कि इस टॉपिक में मैंने एक थोड़ा सा डिफिकल्ट क्वेश्चन लिया तो आगे नहीं लूंगा, ठीक है। आगे बहुत सारे क्वेश्चंस लूंगा गाइस, कम से कम मैं इसके 3 और पार्ट बनाऊंगा, 3 और पार्ट मिनिमम। सो रेशियो के 4 पार्ट होने वाले हैं डेफिनेटली।
सो हमारे पास दिया हुआ when Ravi was asked about his score in the last classroom test in which the maximum marks were 50, maximum marks दिया हुआ है कितना है 50। लेट्स से इसका यूज आता भी है या नहीं आता। एंड बोल रहा है क्या, the ratio of 15 less than my score. Ravi बोल रहा है कि 15 less than my score to 15 more than 3 times my score is one is to five. Guys यही वो चीज है जो आपको समझना है। सबसे पहले यहाँ पे क्या है कि मैं उसके स्कोर को अज्यूम कर लेता हूँ, ठीक है। Let's say that the score is, uh, let's say score is x, right. तो अभी क्या बोल रहे हैं कि the ratio of 15 less than my score, तो 15 लेस ले लो ना, मतलब x में से क्या हो गया 15 कम हो गया, to 15 more than 3 times my score, मतलब 3 टाइम्स में 15 ज्यादा है, रेशियो इसलिए डिवाइड कर रहे हैं तो 3 टाइम्स ले लेते हैं, दैट इज 3 है, एंड उसमें 15 जाता है तो प्लस 15 ना, दैट इज इक्वल्स टू 1 बाई 5। आपको लग रहा होगा बहुत सिंपल हो गया अपना, <clears throat> राइट, क्योंकि मेरे पास एक ही वेरिएबल है दैट इज एक्स, और पूरा इक्वेशंस मिल गया, सॉल्व कर सकते हैं इजी वे में, राइट। चलो सॉल्व करते हैं फिर। मैं क्रॉस मल्टीप्लाई कर रहा हूँ, क्या आ जाएगा हमारे पास, this is 5 times of x minus of 75, that is equals to three x plus 15, right. मैं थ्री एक्स को इस साइड लेकर के आता हूँ तो five x minus three x क्या मुझे, क्या मुझे मिलेगा, this is 2 times of x minus 75 उस साइड जाएगा, क्या हो जाएगा plus, so will get 90, and x का वैल्यू क्या आ गया 90 बाई 2 विच इज 45। तो कितना स्कोर किया होगा रवि ने, so Ravi score is 45, right. So the answer is 45। Clear है, डेफिनेट डिफिकल्ट क्वेश्चंस नहीं था, राइट। यहाँ पे आपको जो है वो बस सिर्फ समझना था, 15 less than my score, no problem, my score is x, 15 घटा देते हैं, 2 रेशियो है बाई में ले लेते हैं, 15 more than 3 times my score, तो 3 से मल्टीप्लाई करके 15 ऐड कर दिया तो बराबर हो जाता है वो कितने का, 1 बाई 5 पे, दैट्स इट, राइट। चलो मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, which is question number 9। Question number 9 क्या बोल रहा है हमारा, the income of A and B are in the ratio of 3 by 4। चलो इनकम का रेशियो दिया हुआ है, right. So A income by B income that is 3 by 4, right, and their expenditures in the ratio of 4 by 5। So guys expenditure 4 by 5 दिया। अच्छा ये मत समझ लेना कि यहाँ पे ये 3 बाई 4 है, ये 4 बाई 5 है, ज्यादा एक्सपेंडिचर कर हो रहा है उसका, बचेगा कहाँ से, माइनस में जा रहा है। नहीं, लॉकडाउन में वैसे भी लोगों के क-, इनकम कम है, खर्चे ज्यादा है, बट ऐसा नहीं है गाइस, रेशियो में दिया हुआ है। So A's expenditure by B's expenditure that are in the ratio of 4 by 5, right? And दिया हुआ है find the ratio, we have to find out the ratio of their savings, and given है हमारे पास that B saves 1/3 of his income. सबसे पहले हम आते हैं सेविंग्स। सेविंग्स कैसे निकलता है गाइस, आपका टोटल जो भी इनकम है उसमें से आप क्या करो, अपने टोटल एक्सपेंडिचर्स को माइनस कर दो, जो बच गया वो आपका सेविंग। तो बी का सेविंग दिया हुआ है that is one third of B's income, his income that is B's income. So this is one by three into B's income, and B का इनकम कितना है वो अभी तक हमको पता ही नहीं है, right. So let's say this is equals to again B's income minus B's expenditure. Guys यहाँ पे ये रेशियो है तो थ्री बाय फोर तो हम लिख नहीं सकते, क्या करना होगा, तो चलिए मैं यहाँ पे मल्टीप्लाई कर देता हूँ। तो ये बन गया थ्री एक्स, ये बन गया फोर एक्स। अब मैं डिस्कस किया था पहले ही इन क्वेश्चन नंबर टू कि अगर दो रेशियो है तो अलग-अलग वेरिएबल्स मल्टीप्लाई करेंगे, तो यहाँ पे y नहीं, y लेंगे, x नहीं लेंगे, तो फोर वाई एंड फाइव वाई। तो चलो गाइस यहाँ पे b का इनकम आ गया हमारे पास, कितना हो गया है, that is four x. So one by three into four x which is equals to B's income, again this is four x minus B's expenditure is five times of y. So ये आ गया हमारा फाइव वाई। सो अब इसको सॉल्व करते हैं हम लोग। सो क्या करते हैं, फाइव वाई को इस साइड लेकर के आ जाओ गाइस, तो ये फाइव वाई आ गया हमारे पास and that is equals to four x minus four x by three. आप एलसीएम ले लो, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व माइनस फोर इज एट, तो ये आपके पास एक्चुअली कितना आ जाएगा, eight x by three and this side is five y. Multiply कर दोगे, you will get fifteen times of y is equal to eight x, और आप ये बोल सकते हो that y is equals to eight x by fifteen, ठीक है। तो बी का सेविंग्स तो हमको पता है, that is B's income by three which is four x by three, तो बी का सेविंग्स तो हम लिख सकते हैं एक्स के टर्म में। मुझे फाइंड आउट करना है क्या ए का सेविंग भी, तो चलो सबसे पहले हम लोग ए का सेविंग अभी फाइंड आउट करते हैं। ए का सेविंग क्या होगा, तो ए का सेविंग डेफिनेटली ए का इनकम होगा माइनस ए का एक्सपेंडिचर होगा, जो हमेशा होता है। ए का इनकम कितना है गाइस, ए का इनकम थ्री एक्स है एंड ए का एक्सपेंडिचर फोर वाई। सो हम यहाँ पे लिखेंगे three x minus four y, three x minus four y. So x को आप एक्स में ही रहने दीजिए और वाई को इन टर्म्स ऑफ एक्स ले आइए, that is eight x by fifteen. तो ये मेरा आ गया four into eight x by fifteen, कुछ भी कटेगा नहीं गाइस। तो ये मेरा क्या बनने वाला है, अगेन मैं इधर आ जाता हूँ सॉल्व करने के लिए। सो ये मेरा बनने वाला है that is saving which is equals to fifteen three is forty five x minus eight four जा thirty two x divided by fifteen, right. तो ये हमारे पास आ गया forty five minus thirty two is how much, thirteen. So this is thirteen x by fifteen. Clear है? हमको फाइंड आउट करना था ए का सेविंग बाई बी का सेविंग, तो ए का सेविंग बाई बी का सेविंग। सो गाइस यहाँ पे ए का सेविंग क्या है, thirteen x by fifteen divided by B का saving that is four x by three, right. So अभी यहाँ पे गाइज इसमें आपको कंफ्यूज नहीं होना, ये भी बाई का है, ये और ये कट गया, तो ये मेरा क्या बच गया, Thirteen x by five into four x, ये एक्स एक्स कट गया एंड हमारा आंसर आ गया थर्टीन बाई, तो ये गाइज ये हमारा आंसर आ गया ए का सेविंग बाई बी का सेविंग। ऑप्शंस में क्या है, थर्टीन बाई ट्वेंटी यहाँ है। अच्छा, कई बार क्या होता है कि हम एग्जामिनेशन में इतने हड़बड़ी में रहते हैं कि आंसर्स तो सही लेकर के आए हमने thirteen by twenty, but by mistake में हम क्या करते हैं, आंसर्स मार्क कर देते हैं ट्वेंटी बाई थर्टीन, जो कि ऑप्शंस में रहता है कई बार, राइट। सो गाइस वो चीज़ ध्यान में रखना है, जब इतना टाइम आप सॉल्व करने पे दे रहे हो क्वेश्चंस को, मे बी वो आधा मिनट हो, एक मिनट हो, डेढ़ मिनट हो, फोर्टी थर्टी, कुछ कितना भी सेकंड्स हो, राइट। तो थोड़ा दो चार और सेकंड्स दे दो सो दैट आप करेक्ट आंसर्स मार्क करो, इनकरेक्ट आंसर्स मत मार्क करो। नेगेटिव मार्किंग रहता है, राइट। ऐसा नहीं है कि सिर्फ टाइम वेस्ट होगा आपका, पॉजिटिव जो मार्क्स आएगा उसमें से भी नेगेटिव कुछ होंगे। सो इन चीज़ों का ध्यान रखो, ठीक है। Okay, will move to the next question which is the last question, that is question number ten. Raman, Raman के पास है कितने, फोर्टी टू हंड्रेड, काफी पैसा है। वो डिस्ट्रीब्यूट कर रहा है ए बी सी डी अपने चार बेटों में, और ये दिया हुआ है कि ए का वन फोर्थ ले लो, या बी का वन सिक्स्थ ले लो, या सी का वन एट्थ ले लो, या डी का वन टेंथ ले लो, सब क्या होंगे, बराबर हो जाएंगे। तो बताना है आपको कि ए को एक्चुअली कितना मिला है। This is the question, right guys. यहां से अगर आप बोलोगे आंसर्स करने के लिए आंसर्स कर सकते हैं क्या, थोड़ा बस एक ही चीज आंसर्स कर सकते हैं। क्या दिया हुआ है, A is divisible by one fourth, right. But यहाँ पे सारे ऑप्शंस जो है वो क्या है, फोर से डिविजिबल है। So we I am not sure कि ए का आंसर्स क्या होगा। सो लेट्स से कैलकुलेट करते हैं, इसको सॉल्व करते हैं, ठीक है। तो ये तो हमारे पास दिया हुआ है ना कि ये जो भी टोटल अमाउंट था ये सिर्फ चार लोगों में ही बटा है, that is A B C D, उनके चार बच्चे थे, हम लोगों में से किसी को दिया नहीं है उसने। तो ये लो आ गया हमारे पास answer, this is forty two hundred, right. Okay ना ये दिया हुआ था हमारे पास that one fourth of A, A को डिवाइड कर दो फोर से, बी को डिवाइड कर दो किससे, सिक्स से, सी को डिवाइड कर दो किससे, एट से, एंड डी को डिवाइड कर दो किससे, टेन से। तो सारे क्या हो जाएंगे, बराबर हो जाएंगे। गाइस मुझे ए निकालना था ना, तो मैं ए को यहाँ पे कुछ चेंज नहीं करूंगा, कुछ नहीं छूऊंगा ए को। बी सी और डी को क्या कर दूंगा, ए के टर्म्स में लिख दूंगा। कैसे लिख सकता हूं मैं, ये चीज आप देखो, B is equals to Y. So guys देखो इसको कंसीडर करो अब सबसे पहले क्या, इन दोनों को, बाकी और सपोज करो कि कोई है ही नहीं, भूल जाओ, तो क्या होगा, सिक्स इधर आ जाएगा ना, तो बन जाएगा six A by four, and हमारे पास आंसर ये क्या आ जाएगा, this is three by two of A, और आप इसको ये भी लिख सकते हो this is one point five of A. अरे बस समझ में। अब आपको क्या निकालना है, अब सी निकालना है, that is also in terms of A. तो क्या करोगे, तो अभी आप सपोज करो कि अभी कुछ नहीं है, सिर्फ एक ये है, and this is equal to A by four, तो क्या होगा, सी एट इधर आ जाएगा ना, एट ए बाई फोर बन जाएगा, राइट, क्लियर है। तो ये बन गया एट ए by four, directly मेरा क्या आ गया 2 टाइम्स ऑफ ए। क्लियर है? अगेन डी को मुझे लिखना है क्या इन टर्म्स ऑफ ए, तो अभी मैं देखूँगा कि ये डी और ये ए सिर्फ यही है और कोई नहीं है। तो क्या होगा, ये 10 अगेन ए के साथ मल्टीप्लाई होगा और डी का वैल्यू आ जाएगा। तो अभी मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ D is equals to 10 times of A by 4। Guys divide करोगे तो क्या मिलने वाला है आपको 2.5 टाइम्स ऑफ ए। अरे बस समझ में। सो चलो अब सॉल्व करते हैं। अब सब मेरा इन टर्म्स ऑफ ए आ गया, ए ऑलरेडी है इन टर्म्स ऑफ ए, तो फिर से मैं वो लिख देता हूँ वैल्यूज जो दिया हुआ था हमारे पास, A plus B plus C plus D is equals to how much, 4200, है ना। चलिए अभी ए का वैल्यू हम क्या करते हैं, कुछ नहीं करेंगे, A is A, B is 1.5 times of A, C is 2 times of A, right, A यहाँ पे लिख दो, C is 2 times of A plus D is 2.5 times of A and that are equal to 4200, ठीक है। सो ये देखो क्या मिलेगा गाइस, 2.5 एंड 1.5 क्या मिल जाएगा, 4 प्लस 2 6 प्लस यहाँ पे 1 है, so this is 7 times of A is equals to 4200 और ए का वैल्यू हमारे पास यहाँ पे आ गया 600। सो गाइस हमारे पास यहाँ पे ए का वैल्यू क्या आ गया है, 600 आ रहा है। आई होप सो क्लियर हुआ होगा, राइट। सो गाइज आपको अगर ये वीडियो अच्छा लगता है अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए, उनको भी बोलिए आगे अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करने के लिए। एंड मैंने एक टेलीग्राम ग्रुप बनाया है, ठीक है, टेलीग्राम चैनल बनाया है, वो बस सिर्फ स्पेसिफिकली इसीलिए बनाया है कि अगर किसी को कोई भी डाउट होता है, कोई पर्सनल क्वेश्चन है आपका, आपको उसका सॉल्यूशंस चाहिए, आप नहीं सॉल्व कर पा रहे हैं खुद से, देन इन दैट केस जो डिस्क्रिप्शन में मैंने वो लिंक डाला है, आप उस लिंक पे जाइए, उसको ज्वाइन कीजिए। मैं वहाँ पे कोई क्वेश्चंस पुट नहीं कर रहा हूँ गाइज, ठीक है, पुट करूँगा एज सुन एज उसमें ज़्यादा जो है वो नंबर्स ऑफ स्टूडेंट्स हो जाएँगे, मैं क्वेश्चंस भी पुट करना स्टार्ट करूँगा। बट इनिशियली आपके पास कोई भी क्वेश्चन आप पूछना चाहते हैं मुझसे डायरेक्टली तो आप वहाँ पे पूछ सकते हैं। एंड ऑल्सो आप चाहते हैं कि किसी टॉपिक पे मैं आपको जो है वो वीडियो बना करके भेजूँ, तो वो आप अपना कमेंट बॉक्स में डाल सकते हैं, एज वेल एज आप जो है वो टेलीग्राम ग्रुप में भी डाल सकते हैं। जैसे ही मेरे पास जो है वो कम से कम 10 टू 20 स्टूडेंट्स का आ जाएगा रिक्वायरमेंट सेम किसी टॉपिक के लिए, मैं डेफिनेटली उस पर बनाऊँगा। अदरवाइज मैं कंटिन्यूसली पूरे क्वांट्स को कवर करने वाला हूँ, राइट। सो देखते रहिए। एंड अभी गाइज रेलवे का एग्जाम्स आ रहा है, राइट, 4-5 महीने में मे बी एग्जाम्स होगा, that is definitely railway board से वो आ गया है। तो मैं गाइज रेलवे पे जो है क्वेश्चंस बना करके उसका वीडियो बनाने वाला हूँ, that means for previous years, right. बहुत सारे लोगों का प्रिपरेशन ऑलरेडी हो चुका है, but maybe as because exams नहीं होने के कारण क्या हो रहा है कि उनका प्रिपरेशन जो है वो भूल जा रहे हैं। सो एक क्विक रिवीजन के लिए मैं क्या कर रहा हूँ, वो वीडियोस बना रहा हूँ। प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चंस रहेंगे, एक एक सेट लूँगा, 30-30 क्वेश्चंस रहेंगे एंड ऑल ओवर क्वांट्स उसमें कवर किया हुआ रहेगा। एंड कैसे इजीली सॉल्व कर सकते हैं वो आपको देखना है। बट 30 क्वेश्चंस को आप विद इन 15 टू 17 मिनट्स कैसे सॉल्व कर सकते हैं एक क्वेश्चंस। कई बार क्वेश्चंस को गाइस 10 टू 15 सेकंड्स में सॉल्व कर सकते हैं एंड समटाइम्स क्वेश्चंस के लिए मे बी हाफ मिनट का भी टाइम लग सकता है, राइट। सो आप देखते रहिए, इस वीडियोस के बाद नेक्स्ट वीडियो जो होगा वो उसका आने वाला है एंड कंटिन्यूअसली Railways पे क्वेश्चंस आते जाएंगे गाइस। सो सब्सक्राइब कर लीजिए, ये बहुत ही सही समय है आपके लिए, राइट। एंड गाइस अगेन आपको वीडियो अच्छा लगा है लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए एंड प्लीज सब्सक्राइब कीजिए। आप जितना सब्सक्राइब कर सकते हैं मेरे लिए बहुत बेनिफिशियल होगा। Thank you so much for watching this channel.